अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to my YouTube channel. Guys आज की इस वीडियो में हम Weighted Mean मालूम करेंगे। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे दिए गए बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं गाइस। यहाँ पे मैंने क्वेश्चन लिख लिया है। क्वेश्चन में हमारे पास प्राइस और क्वांटिटी गिवन है, जैसे कि 10, 12, 14, 16 प्राइस है हमारी और क्वांटिटी है 5.5, 6.5, 8.0, 9.0। जब प्राइस 10 थी तो क्वांटिटी 5.55 थी, 12 प्राइस हुई तो 6.5 हो गई क्वांटिटी, प्राइस 14 हुई तो क्वांटिटी 8.0 हो गई और प्राइस 16 हुई तो क्वांटिटी 9.0 हो गई। इसके अलावा गाइस फार्मूला Weighted Mean का, Weighted Mean हम जिस फार्मूले के थ्रू मालूम कर सकते हैं वो फार्मूला यहाँ पर लिखा हुआ है। एक्स बार मीन्स कि हम इसको मीन को जो है Weighted Mean को हम एक्स बार और डब्लू से शो कर रहे होते हैं, मीन्स वेट से। So mean of weight is equal to summation W X divided by summation W. W को हम वेट से शो कर रहे हैं और एक्स हमारी वो वैल्यू है जो कि क्वांटिटी वगैरह को शो करेगी। सो गाइज अब सबसे पहले हम एक चार्ट बना लेते हैं, कॉलम बना लेते हैं जिसमें हम वैल्यूज़ को पुट करेंगे। अब हमें इस फॉर्मूले में समेशन डब्ल्यू एक्स चाहिए और समेशन डब्ल्यू चाहिए। सो गाइज यहाँ पे मैंने एक चार्ट रेडी कर लिया है। यहाँ पर अगर हम देखें तो मैंने कॉलम्स बनाए हैं। कुछ कॉलम्स में हम हमें जो चीज़ें मालूम करनी है फॉर्मूले के हिसाब से हमें x की वैल्यू चाहिए होगी, w चाहिए होगा और डब्ल्यू एक्स को फिर हम इन दोनों वैल्यूज़ को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास डब्ल्यू एक्स की वैल्यू आ जाएगी। सो अब हमने करना क्या है गाइस, x हमारा रिप्रेजेंट कर रहा है प्राइस को। सो जितनी भी प्राइस की वैल्यूज़ होंगी वो हम x की ही कॉलम में लिख देंगे, लाइक 10, 12, 14 एंड 16, ये मैंने लिख दिया है। अब गाइस यहाँ पर W जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा है वेट को, मींस किसी भी चीज़ की क्वांटिटी को। सो हम यहाँ पर वेट लिख लेंगे 5.5, 6.5, 8.0 एंड 9.0। सो यहाँ मैंने ये भी लिख ली है वैल्यूज़। अब हमने करना क्या है गाइस, सबसे पहले हम इनको मल्टीप्लाई करके डब्ल्यू एक्स मालूम कर लेंगे। डब्ल्यू की भी वैल्यू हमारे पास आ गई है और एक्स की भी वैल्यू आ गई है। सो जब 10 को हम 5.5 से मल्टीप्लाई करेंगे सो गाइस हमारे पास फिफ्टी फिफ्टी फाइव आ जाएगा। 12 को हम 6.5 से मल्टीप्लाई करेंगे सो हमारे पास 78 आ जाएगा। 14 को 8.0 से हम मल्टीप्लाई करेंगे सो हमारे पास 112 की वैल्यू आ जाएगी। और 16 को हम 9.0 से मल्टीप्लाई करेंगे सो हमारे पास 144 आ जाएगी वैल्यू। सो यहाँ पे गाइस हमने Weighted Mean भी मालूम कर लिया है और इसके अलावा वेट भी मालूम कर लिया है। सो अब हमें इनके समेशन चाहिए होंगे। अब हम समेशन मालूम कर लेते हैं इनके। इसका जो समेशन आएगा गाइस डब्लू फॉर्मूले में मुझे समेशन डब्लू चाहिए और समेशन डब्लू एक्स चाहिए, तो हम इन दोनों के समेशन मालूम कर लेते हैं। समेशन डब्लू मीन्स इन सबको टोटल करके जो हमारे पास वैल्यू बन रही होगी वो 29 है, जो मैंने यहाँ लिख ली है। देन समेशन डब्लू एक्स हमारे पास टोटल जो इसकी वैल्यू बन रही है वो है 389, जो मैंने इधर लिख ली है।
अब हम फॉर्मूले में ये वैल्यूज़ पुट कर लेंगे। फार्मूला मैं यहाँ दोबारा लिख रही हूँ। Weighted Mean हमारा बराबर होता है summation W X divided by summation W. So अब मैं वैल्यूज़ यहाँ पुट कर लेती हूँ। समेशन डब्ल्यू एक्स मेरे पास 389 वैल्यू आ रही है और समेशन डब्ल्यू 29 आ रही है। Then guys अब हम इनको डिवाइड कर लेंगे। डिवाइड करने के बाद यहाँ पर जो हमारे पास आंसर इसका बन रहा है वो है 13.41 पर केजी। सो गाइज़ ये हमारा आंसर है इस क्वेश्चन का। उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।